सो गाइस ये हमारी पहली वीडियो है CSS के बारे में और ये वीडियो में हम क्या जानने वाले हैं, हम CSS का INTRODUCTION देने जाने के है क्या CSS, CSS का फुल फॉर्म क्या है, CSS किसने बनाई है, सब हम आज की वीडियो में जानेंगे। तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देगा, अपने दोस्तों अपने फैमिली का वीडियो को शेयर कर देगा और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पे कर देगा। और अगर आप चाहते हो मास्टर करना चाहते हो आप frontend development में, तो आपने मेरी पूरी playlist को एक्सेस करके बुक मार्क कर लेना, फिर आप पूरा मास्टर कर जाओगे। तो आपका रहता बेहतर नहीं, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's do a coding with laughing. So guys, आज की वीडियो में मैं आपको CSS का INTRODUCTION देने जा रहा हूँ। जैसे कि मैंने आपको अपने Intro में भी बताया था कि हम आज की वीडियो में CSS को INTRODUCTION देने वाले हैं, तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले CSS is the language we use to style a web page. मतलब इसका मतलब है कि CSS एक लैंग्वेज है, इससे हम स्टाइल करते हैं अपने वेब पेज को। जैसे कभी आपने HTML में देखा होगा, हम सिर्फ सादे सादे कोड लिख रहे हैं, उसके अंदर कुछ और भी नहीं लिख रहे। क्यों नहीं लिख रहे? क्योंकि हम CSS को इस्तेमाल नहीं कर रहे थे। C S S star, C S S एक लैंग्वेज जो यूज़ होती है, स्टाइल करता है वो अपने वेब पेज को। जैसे कि आप देखें कि अगर मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे दे रहा हूँ, एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, अगर आपको कुछ आता नहीं है तो कोई बात नहीं, मैं आखिर जाके सिखा दूंगा, पर मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ। HTML को आपको, HTML तो आपको आता ही है, क्योंकि हमने प्रीवियस वीडियोस में इतनी क्लासेस की हैं HTML की, तो आपको आना ही चाहिए, क्योंकि frontend development का फुल कोर्स है। तो मैं उसकी फाइल वाइल बनाना आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन बस जो मैं कर रहा हूँ आपने बस वो स्टेप फॉलो करने। फाइल मैं अपनी डॉक्यूमेंट्स में बनाई। अब देखें यहाँ पे अगर मैं डॉक टाइप लिख के HTML के अंदर बॉडी लिख के यहाँ पे मैं अगर लिखूँ एच वन, एच वन के अंदर मैं लिख दूँ यहाँ पे Rayan do style of this text, मैंने लिख दिया। और मैंने अपने हेड के नीचे यहाँ पे लिखा लिंक करो। मैं अब एक फ़ाइल को लिंक करता हूँ जिसका नाम होगा स्टार, यहाँ पे मैंने रेल स्टाइल शीट एच में लिख देंगे स्टाइल डॉट सी एस एस। अब देखें, अब मैं यहाँ पे एक नई फाइल बनाता हूँ स्टाइल डॉट सी एस एस के नाम की। किसके नाम की? स्टाइल डॉट सी एस एस की डॉक्यूमेंट्स में। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ एच वन, एच वन के अंदर मैं लिखता हूँ कि इसका कलर हो जाना चाहिए रेड, इसकी जो इसकी जो और इसका जो, और मैं इसको ना ऐसा करता हूँ एच वन हवर कर देता हूँ, इसका हवर में कलर ब्लैक हो जाना चाहिए। अब मैं सेव करूँगा और डॉक्यूमेंट्स पे जाऊँगा, यहाँ पे खोलूँगा, देखें ये देखा, ये देखें मैं इसको हवर कर रहा हूँ, ये ब्लैक हो रहा है, ये देखें ये CSS को जिस तरीके की मदद होती है। तो ये सब मैंने आपको समझा दिया। तो चले हम वापस और जानते हैं कि चीज़ें।
तो वो क्या है C S S? C S S stand करती है कैस्केडिंग स्टाइल शीट, मतलब सी एस एस का फुल फॉर्म है कैस्केडिंग स्टाइल शीट। जैसे HTML का हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, तो सी एस एस का एक फुल फॉर्म है cascading style sheet. C S S describe करता है कैसे H T M L elements are to be display होते हैं ऑन अ स्क्रीन, पेपर या फिर इन अदर मीडिया में। सी एस एस सेव करता है लॉट ऑफ वर्क और it can it can control करता है द लेआउट, वो भी multiple web pages at all at once. External style sheets store होती हैं इन सी एस एस फाइल्स में। सी एस एस में demo one H T M L page multiple styles. यहाँ पे हम शो करेंगे एक HTML पेज जो डिस्प्ले करेगा four different sheets style sheets. Click करेगा on the style sheet one, style sheet two, style sheet three और स्टाइल शीट फोर। और लिंक्स लिंक जो है वो नीचे आपको सी कर रहे होंगे डिफरेंट स्टाइल्स। क्यों हम यूज़ करते हैं सी एस एस? क्यों हम यूज़ करते हैं C S S? C S S is use to C S S use होता है, डिफाइन करता है स्टाइल्स, वो भी अब हमारे वेब पेजेस के, जो इंक्लूडिंग करता है डिज़ाइन, लेआउट, वेरिएशंस, डिस्प्ले, वो भी डिफरेंट डिवाइसेस और स्क्रीन साइजेस में। जैसे कि अगर मैं आपको दिखाऊं, मतलब वेब पेज होता क्या है, वेब पेज ये है, ये जो आपको वाइट वाइट नज़र नहीं आ रहा है पूरा, ये है वेब पेज। ये इसको डिज़ाइन करने में काम आता है सी एस एस। अब अगर देखें ये वाइट है, अब मुझे चाहिए, मुझे ना इसको ना मुझे ब्लैक करना है इसको, लेकिन HTML के थ्रू तो नहीं कर सकता, तो सी एस एस तो आना चाहिए। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, तो आप सी एस एस के थ्रू यहाँ पे सिर्फ लिखोगे, हाँ भाई ये लो बॉडी लिखा मैंने, मैंने लिख दिया बैकग्राउंड कलर दे दो ब्लैक, हो गया सिंपल। <laughs> बस क्या करें, ये देख सकते हैं। इसलिए सी एस एस काम आता है इतना स्टाइलिंग के लिए। मैंने कलर वाइट देता हूँ हवर में। अब देखें, अगर आपको ये नहीं पता हवर वावर कैसे करते हैं तो अभी हम आगे वाली वीडियोस में जानेंगे, मैं बस आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ। ये देखें सी एस एस के एग्जाम्पल्स यहाँ पे हैं, background colour, colour, text align. अगर ये सब आपको नहीं पता आगे जाके पता चलेगा, ये आपको टेंशन नहीं लेनी इसकी बात की। ओके, अगर मैं अब यहाँ पे जाऊँ, यहाँ पे मैं एक पैराग्राफ भी डिफाइन कर देता हूँ, ये तो आपको आता ही है ना HTML, क्योंकि मैंने आपको बताया हुआ है। This is a paragraph. अब देखें, अब मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ, देखें अब ऐसा हो गया। अब इसने मुझे इसका फ़ॉन्ट कितना अच्छा दिया है, क्यों दिया? क्योंकि हमने यहाँ पे फ़ॉन्ट फैमिली वर्डाना लिख दी है, देख सकते हैं। ऐसे आप कुछ आराम से कर सकते हो। टेक्स्ट अलाइन, और ये बीच में क्यों हुआ? क्योंकि हमने टेक्स्ट अलाइन सेंटर लिखा। अगर आपको नहीं पता टेक्स्ट अलाइन सेंटर क्या, आगे वाली वीडियोस में जानेंगे। आ, मैं बस आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर सिखा रहा हूँ।
CSS solve करता है या बिग प्रॉब्लम। HTML के पास नेवर कभी भी इंटेंडेड नहीं होता जिससे वो कंटेन करे टेक्स्ट, वो भी formatting of web page. HTML created होता है और डिस्क्राइब करते हैं द कंटेंट, वो भी वेब पेज के, जैसे कि इस तरीके के, मतलब ये बस कंटेंट बनाता है, मतलब इस तरीके के कंटेंट्स ले आता है ये बस, जैसे कि पी ए ले आया और जैसे कि ये ले आया, ये बस कंटेंट लाता है। HTML सिर्फ कंटेंट लाता है। ये देखें, ये देखें, ये बस एक कंटेंट लाता है, ये देखें, ये कंटेंट लाता है, बाकी सारा काम किसका होता है, CSS। When जब आपका टेक्स्ट जैसे कि फॉन्ट कलर एट्रीब्यूट जब एडेड होते हैं to the HTML 3.2 में स्पेसिफिकेशन स्टार्टेड करते हैं नाइटमेयर, वो भी फॉर वेब डेवलपर्स का डेवलपमेंट करते हैं, वो भी लार्ज वेबसाइट जहाँ पे आपके फॉन्ट्स कलर इंफॉर्मेशन एडेड होती हैं, वो भी एवरी सिंगल पेज में। और ये बिकेम करता है आप बहुत बड़ा और एक्सपेंसिव प्रोसेस। अगर आपने सॉल्व करनी है प्रॉब्लम, जो वर्ल्ड वाइड वेब कॉन कॉन्सोर्टियम है ना, WC3, वो क्रिएटेड है CSS में। CSS रिमूव करते हैं स्टाइल फॉर्मेटिंग, वो भी from the HTML page. अगर आपको नहीं पता what the HTML is, we suggest that you read, आपने देखना होगा मेरा HTML का ट्यूटोरियल, मतलब इसी प्लेलिस्ट में, एस ये frontend development full course की प्लेलिस्ट में पहले से मेरी वीडियो देखना शुरू करें HTML की, और जब तक मैंने ख़त्म नहीं की उस वक्त जाके ख़त्म करेंगे, फिर आपको HTML के बारे में पूरा क्लियर हो जाएगा, फिर CSS पे आ जाएगा। तो मैं HTML तो कराऊंगा, क्योंकि अगर आपको नहीं आता HTML तो आप सीख लें, वरना मैं HTML तो कराऊंगा क्योंकि frontend development का फुल कोर्स है, तो इसलिए। CSS सेव करता है बहुत से वर्क, अ लॉट ऑफ वर्क। जो स्टाइल है ना, द स्टाइल डेफिनेशन, वो नॉर्मली सेव होते हैं एक्सटर्नल डॉट CSS फाइल, वो भी with an external style sheet file आप चेंज कर सकते हो, लुक, लुक कर सकते हो ऑफ एन एंटायर वेबसाइट और चेंजिंग कर सकते हो जस्ट एक फाइल। ओके, तो ये वीडियो होती है हमारी CSS के इंट्रोडक्शन के बारे में। आई होप आपका पूरा माइंड क्लियर हो गया होगा CSS के बारे में। और अगर आपका क्लियर नहीं होगा तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको क्लियर हो गया। अगर आपको क्लियर नहीं होगा तो आप मेरी वापस वीडियो देख सकते हो शुरू से। और अगर आपको HTML नहीं आता, मैं आपको बता देता हूँ कैसे देखना है आपने। आपने सबसे पहले यहाँ पे यूट्यूब सर्च करना है, नहीं बल्कि आपने यहाँ पे code wise with RB search कर लेना है। देखिए आपने मेरे चैनल को दबा देना है। जैसे आप मेरे चैनल को दबा दो, आपने यहाँ पे प्ले लिस्ट पे दबा देना है। देखिए अब आपने frontend development की फुल कोर्स की वीडियो पे दबा देना है। यहाँ पे मैंने तकरीबन 59 वीडियो डाली हुई है HTML की। आपने पूरी यहाँ से लेके यहाँ तक आपने मेरी वीडियोस देखनी है, फिर हम लोग, फिर आप लोग CSS पे आ जाएंगे। अगर आपको नहीं आता, मैं तभी आपको कह रहा हूँ, ये हमारी frontend development की फुल कोर्स की वीडियो है। तो आपने यहाँ से इसको ऐसे मैं आपको बता दूंगा आपने क्या करना है। सबसे पहले आपने इसको यहाँ से बुकमार्क कर लेना है। जैसे ही आप बुकमार्क कर लो, आपने क्या करना है, आपने इसको एक्सेस करके फिर यहाँ से देखना शुरू कर देनी है वीडियो। और जिनको अगर नहीं आता है, आपके और दोस्तों को भी नहीं आता है HTML, तो यहाँ पे शेयर की बटन दबाएं और यहाँ से लिंक को कॉपी करके आप शेयर कर सकते हैं वीडियोज़, वो भी बआसानी तरीके से। तो ये देखा आपने आज की वीडियो, हमने जाने कि CSS का इंट्रोडक्शन दिया है आपको। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपका कॉन्सेप्ट will be clear हो गया होगा और मैं अप्रिशिएट करता हूँ आपके सपोर्ट थ्रू को। और अगर आपको जनरली मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो please let your friends know about this course too. And if you haven't check my whole play yet so move on to the codewisewithrb dot com या फिर मेरे यूट्यूब चैनल पे, जिससे आप आसानी तरीके से मेरी प्ले लिस्ट को एक्सेस करके बुक मार्क कर सकोगे। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के लिए इतना ही, गुड बाय।